आजकल देखते हैं कि हर कोई मोबाइल से फोटोखीच कर फोटोग्राफर बन जाता है लेकिन एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर को ऐसा काम करना होगा जो मालूम हो सके कि वास्ता में ये पेशेवर फोटोग्राफर है फोटोग्राफी कहां सिसी के फोटोग्राफी में करियर बनाने के लिए आप फोटोग्राफी में कराया जाने वाला कोर्स और डिप्लोमा कर सकते हैं ये कोर्स करने के लिए आपको बार्मी या ग्रेजुएट होना चाहिए वैसे तो बड़े-बड़े महानगरों में और शेह कर सकेंगे तो आपको उन certificate course की अवदी 3-6 महीने की होती है इसकी फीज 40-50 वर्श की होती है डिप्लोमा कोर्स एक से 2 वर्श का होता है इनकी फीज 50-80 वर्श को यह प्रतिवक्ष तक जा सकती है बैचलर डिगरे की अवदी 3 वर्श होती है इसकी फीज 50-80,000 के आज़स रहती है यदि आप इन महेंगे कोर्स की फीस वहर नहीं कर सकते और अगर आपका बजट कम है फिर भी आप ये बिजनस करना चाहते हैं तो इसके लिए एक दूसरा रास्ता भी है दूसरा रास्ता ये है कि आप अपने शहर के किसी पोफेशनल वेडिंग फोटोगरफर के पास जाएं और उससे कहें कि आप उ मनजल मिल जाएगी उसके साथ असिस्सिंट का काम कर सकते हैं प्रोफेशनल फोटोगरफर द्वारा किये जा रहे काम पर भी आप नज़र रखें इस तरह काम करते हुए चौर से छे महीने में आप उसके साथ रहकर पूरा काम सीख जाएंगे इसके बाद आप अपना बिज करने होंगे इसके बाद आपका काम शुरू हो जाएगा यदि आप बड़ा स्टूडियो नहीं बनाना चाहते तो आपको केवल एक ऐसी जगा बनानी होगी जहां कंप्यूटर के माध्यम से फोटो बनाएं यदि यह भी नहीं बनाना चाहते और प्रोफेशनल डेवलपर से अपनी फोटो बनाना चाहते हैं तो आपको कैमरा, लाइट, लेंस आदी खरीदना होगा, कैमरा, लेंस, लाइट आदी की कोई इक्षमता नहीं है, आप अपनी इक्षमता के हिसाब से कैमरा, लाइट आदी खरीद सकते हैं, अब बात आती है कमाई, तो आपकी इक्षेत्र स्वेम का स्टूडियो खोड़ रहे हैं तो आप एक लाग से पांच लाग रुपए इंवेस्ट कर सकते हैं 20-35,000 रुपए प्रतिमा प्राप्त कर सकते हैं यदि घर से ही काम करना चाहते हैं तो आपकी आई सीमित रह सकती है यह सीजन में अच्छी हो जाएगी और आफ सीजन बहुत बड़ी कला है इसमें आप चुप गए तो फिर आपका काम अच्छा नहीं हो पाएगा जैसे अगर प्रोग्राम जादा भागदौर वाला है तो मतलब अगर आपको भागते दौरते वे फोटो लेनी है तो आपको आटो फोकस वाले कामरे को यूज करना होगा और इ पता होना चाहिए कि आप कौन सा इवेंट शूट करने जा रहे हैं जैसे शादी अब बर्थडे पार्टी अलग होती है शादी हो तो कपल और उनके घर परिवार के खास लोग और खास मेहमान के बारे में पूरी जानकारी लेनी चाहिए यदि बर्थडे पार्टी है तो ज बिजनस का पेश बनाएं यहां भी तस्वीरों को शेर करें अपना बिजनस बढ़ाने के लिए ये काम करें यदि आप केबल फोटोगरफी करना चाहते हैं तो जब तक आपके पास शादी ब्यार रिसेप्शन जन्दिन सलस्थान के उब खाटनादी के ओर्डर मिलते रहें तब तक उनमें काम करें और जब लगे कि ये सारे काम नहीं मिल रहें अपने लिए सीजन आफ हो चुका है तो अपने फैशन फोटोगरफी की और कदब बढ़ाएं यदि आप फोटोगरफी के साथ वीडियोगराफी भी करना चाहते हैं तो आपके लिए सोरे पर सुहागा साबित होगा क्योंकि जातर हर कारेक्रम में फोटोगरफी और वीडियोगराफी साथ साथ कराई जाती है इसके लिए आपको एक सहाएक रखना होगा वीडियोगराफी या फोटोगराफी में थोड़ी बहुत जानकारी रखता हो इससे आपके बिजनस को दुगना लाब हो इससे आपकी कमाई भी बहुत जादा होगी इस बिजनस की डिमांड पूरे साल रहती है ये बिजनस कभी बंद नहीं होता हमारे देश में आज भी अच्छे वीडियोग्राफर की कमी है अच्छा वीडियोग्राफर बनने के लिए बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना कि अष्ड़ने के अच्छे में ये थी पी इस सके है बिजनस के वीडियोग्राफर वी ये जड़े वीडियोग्राइग्राफर के लिए येप।